Hello everyone, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आप लोगों को trigonometry के formula को कवर करने वाला हूं। तो जो स्टूडेंट हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किए हों वो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो पहला formula है sine square theta plus cos square theta is equal to one. तो यदि हम साइन स्क्वायर का वैल्यू निकालेंगे तो कोस स्क्वायर को यदि हम राइट साइड ले जाते हैं तो मेरा साइन स्क्वायर का वैल्यू निकल जाएगा। उसी तरह कोस स्क्वायर का यदि वैल्यू निकालना होगा तो साइन स्क्वायर को हम राइट साइड ले जाएंगे तो मेरा कोस स्क्वायर का वैल्यू निकल जाएगा। तो sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। Sine square theta is equal to क्या कर देंगे, वन माइनस इसको कोस स्क्वायर को हम राइट साइड ले जाएंगे, यहाँ पे जो प्लस में उसको बदल जाएगा माइनस में। तो sine square theta is equal to one minus क्या बन जाएगा, कोस कॉस स्क्वायर थीटा बदल जाएगा। यदि हम कॉस थीटा का वैल्यू निकालेंगे तो cos square theta is equal to sine square theta क्या हो जाएगा, राइट साइड चला जाएगा। तो क्या हो जाएगा, प्लस किस में बदल जाएगा, माइनस में बदल जाएगा। तो cos square theta is equal to one minus sine square theta बन जाएगा। ये पहला formula था। तो यहाँ पे सेकंड formula है sec square theta minus tan square theta is equal to one. तो सेक स्क्वायर थीटा का वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे हम, टेन स्क्वायर थीटा को हम राइट साइड ले जाएंगे तो क्या बन जाएगा, sec square theta is equal to one plus tan square theta बन जाएगा। तो सबसे पहला formula बनेगा sec square theta is equal to one, यहाँ पे जो माइनस में प्लस में बन जाएगा प्लस टेन स्क्वायर थीटा। अब सेकेंड इसका formula बनेगा टेन स्क्वायर थीटा। तो क्या हो जाएगा, tan square theta is equal to tan square को हम राइट साइड ले आए तो क्या बन जाएगा, माइनस में तो प्लस में बन जाएगा, और ये जो वन है उसको लेफ्ट साइड ले आते हैं तो वन क्या है प्लस में है तो इधर आके क्या बन जाएगा, माइनस में बन जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा माइनस क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और इसका थर्ड formula है cosec square theta minus cot square theta is equal to क्या है, वन है। तो हम कोसेक स्क्वायर थीटा को निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे cosec square theta is equal to क्या हो जाएगा, ये कोट स्क्वायर थीटा माइनस में है तो राइट साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में बन जाएगा। तो cosec square theta is equal to one plus cot square theta हो जाएगा। Cot square theta is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या किए, कोट स्क्वायर थीटा को राइट साइड ले आए तो प्लस में बन गया, यहाँ पे जो वन है उसको लेफ्ट साइड ले आए तो क्या बन जाएगा, माइनस में बन जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, cosec square cosec square theta minus क्या बन जाएगा, cot square theta is equal to क्या बन जाएगा, cosec square theta minus one हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट formula की ओर देखते हैं। नेक्स्ट formula है tan theta into cot theta is equal to one होता है। तो tan theta is equal to क्या हो जाएगा, tan theta is equal to यहाँ पे वन बाय यहाँ पे क्या है मल्टीप्लाई में है, जब इसको राइट साइड ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। तो tan theta is equal to क्या हो जाएगा, वन बटा कॉट थीटा हो जाएगा। उसी तरह cot theta is equal to क्या हो जाएगा, cot theta is equal to one by tan theta हो जाएगा। नेक्स्ट formula, नेक्स्ट formula है आपका sine theta into cosec theta is equal to one. तो sine theta is equal to क्या हो जाएगा, sine theta is equal to one by क्या बन जाएगा, कॉसेक थीटा।
One by cosec theta and cosec theta is equal to cosec theta is equal to क्या बन जाएगा? One by sine theta. And next formula है आपका cos theta into sec theta is equal to one. तो क्या बन जाएगा? Cos theta is equal to one by sec theta and sec theta is equal to sec theta sec theta is equal to क्या बन जाएगा? वन बटा कॉस थीटा। आई होप आप लोगों को यह समझ में आ गया हो। तो चलिए नेक्स्ट formula की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए नेक्स्ट formula है आपका tan theta is equal to, तो टेन थीटा क्या होता है? साइन थीटा बट्टा क्या होता है? कॉस थीटा होता है। ये चीज आप लोगों को याद रखना है। Tan theta is equal to sine theta बटा कॉस थीटा होता है and cot theta is equal to हो जाएगा, क्या हो जाएगा? कॉस थीटा बटा साइन थीटा। दस अगला formula है आपका sine 90 minus theta, sine 90 degree minus theta, cos 90 degree minus theta, cosec 90 degree minus theta, tan 90 degree minus theta, cot 90 degree minus theta and sec 90 degree minus theta. जब भी कोई ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो 90 के साथ मल्टीप्लाई होता है तो जो साइन है किसमें बदल जाता है? कॉस में बदल जाता है। साइन कॉस में बदल जाएगा, टेन कोट में बदल जाएगा, सेक कोसेक में बदल जाता है, यानी कि इसका क्या हो जाएगा? अपोजिट हो जाता है। साइन 90 डिग्री माइनस थीटा किसमें बदल जाता है? कॉस थीटा में बदल जाता है। उसी प्रकार cos 90 degree minus theta sine theta में बदल जाएगा। उसी तरह cosec 90 degree minus theta का हो जाएगा sec theta, tan 90 degree minus theta is equal to क्या हो जाएगा? Cot theta, cot 90 degree minus theta हो जाएगा tan theta and sec 90 degree minus theta हो जाएगा कॉसेक थीटा।
नेक्स्ट formula है आपका त्रिकोणमिति अनुपात।
तो आप इस तरह भी साइन थीटा कॉस थीटा का वैल्यू याद रख सकते हैं। जैसे इसका formula है प्रेम बाबू पंडित हरि हरि बोल, प्रेम बाबू पंडित हरि हरि बोल, यानी कि साइन थीटा का वैल्यू बन जाएगा, साइन थीटा का वैल्यू बन जाएगा पी बटा एच, साइन थीटा का वैल्यू बनेगा पी बटा एच, कॉस थीटा का वैल्यू बन जाएगा आपका बी बटा एच
और टेन थीटा का वैल्यू बनेगा पी बटा बी।
साइन थीटा किसका अपोजिट हो जाएगा? कॉसेक थीटा का अपोजिट हो जाएगा, यानी कि cosec theta is equal to बन जाएगा H by P and sec theta का बन जाएगा H by B and cot theta का बन जाएगा बी बाय पी। तो यहाँ पे आप इस formula से आप क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। यहाँ पे साइन थीटा क्या हो जाएगा? पी, पी मेरा क्या है? पी मेरा लंब है और एच क्या है? कर्ण है, तो लंब बट्टा क्या हो जाएगा? कर्ण, यानी कि पी बट्टा एच हो जाएगा। उसी तरह इसका क्या हो जाएगा? कॉसेक थीटा, पी का क्या हो जाएगा? अपोजिट हो जाएगा, यानी कि एच क्या हो जाएगा? ऊपर हो जाएगा, एच बाय क्या हो जाएगा? पी हो जाएगा।
तो कॉस थीटा का क्या बन जाएगा? बी बटा बी बटा एच एंड इसका क्या हो जाएगा? एच बटा बी। ठीक है, टेन थीटा का हो जाएगा पी बटा बी, पी बटा बी एंड कॉट थीटा का बन जाएगा बी बटा पी, क्या बन जाएगा? बी बटा पी। आई होप आप लोगों को यह समझ में आ गया हो। एंड लास्ट formula है आपका पाइथागोरस प्रमेय, यानी कि कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू लंब का स्क्वायर, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, आधार का क्या हो जाएगा? स्क्वायर। कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर होता है। एच दिया हो एंड पी दिया हो तो आपको क्या निकालना है? बी निकालना है। बी यानी कि क्या हो जाएगा? आधार निकालना हो तो आधार का हो जाएगा आधार का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? कर्ण का स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा? लंब का स्क्वायर। ये आप एक formula इससे ड्राइव कर सकते हैं। दूसरा formula ड्राइव कर सकते हैं, यदि आपको क्या दिया हो, बी दिया हो यानी कि आधार दिया हो एंड कर्ण दिया हो, तो आपको क्या निकालना है? लंब निकालना है। तो उस समय के लिए आप इस formula को यूज कर सकते हैं, लंब का स्क्वायर इज इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। आधार का स्क्वायर इज इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर, तो लंब का स्क्वायर इज इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। तो चलिए एक बार मैं आप लोगों को formula का रिवीजन करवा देता हूं। तो यहाँ पे सबसे पहला formula था sine square theta plus cos square theta is equal to one. तो sine square theta is equal to कहा जाएगा one minus cos square theta and cos square theta is equal to कहा जाएगा one minus sine square theta. And second formula था आपका sec square theta minus tan square theta is equal to one. तो sec square theta is equal to one plus tan square theta and tan square theta is equal to sec square theta minus one हो जाएगा। एंड अगला formula है आपका cosec square theta minus cot square theta is equal to one. तो इसका formula बनेगा cosec square theta is equal to one plus cot square theta and second formula बनेगा cot square theta is equal to cosec square theta minus one. And next formula है आपका tan theta into cot theta is equal to one. तो tan theta is equal to one बटा cot theta and second formula है इसका cot theta is equal to one बटा टेन थीटा। नेक्स्ट formula है sine theta into cosec theta is equal to one.
पहला formula बनेगा sine theta is equal to एक बटा cosec theta.
And second formula बनेगा cosec theta is equal to one बटा साइन थीटा। नेक्स्ट formula है cos theta into sec theta is equal to one. तो cos theta is equal to one by sec theta and sec theta is equal to one by cos theta.
नेक्स्ट formula है tan theta is equal to sine theta बटा cos theta, cot theta is equal to cos theta बटा साइन थीटा। अगला formula है sine 90 degree minus theta is equal to cos theta, cos 90 degree minus theta is equal to sine theta, cosec 90 degree minus theta is equal to sec theta, tan 90 degree minus theta is equal to cot theta, cot 90 degree minus theta is equal to tan theta and sec 90 degree minus theta is equal to cosec theta. And next formula है आपका sine theta is equal to P by H, cosec theta is equal to H by P, cos theta is equal to B by H and sec theta is equal to H by B, tan theta is equal to P by B and cot theta is equal to B by P. अगला formula है कर्ण का स्क्वायर इज इक्वल टू लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। सेकेंड formula है इसका आधार का स्क्वायर इज इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। एंड लास्ट formula है लंब का स्क्वायर इज इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। आई होप आप लोगों को यह समझ में आ गया हो। इस वीडियो में मैं आप लोगों को trigonometry के formula के बारे में बताया। यदि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।